हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Small Banks और Payments Banks की। देखिए, हमारे देश की जो पॉपुलेशन है वो है 140 करोड़। ऐसे में जो बैंक्स हैं वो एक लिमिटेड सेट ऑफ पीपल तक ही अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करा पाते हैं। और अगर कोऑपरेटिव बैंक्स और रीजनल बैंक्स को भी इस लिस्ट में जोड़ दिया जाए तो हम कह सकते हैं कि बैंकिंग सर्विसेज की रीच थोड़ी और बढ़ जाती है। बट ये काफ़ी नहीं है, क्योंकि अभी भी हमारे देश की पॉपुलेशन का एक बड़ा हिस्सा बैंकिंग सिस्टम के दायरे में नहीं आता। इनफैक्ट रिमोट एरियाज़ तक तो बैंक्स अभी तक भी नहीं पहुंच पाए हैं। ये बात खुद अरुण जेटली जी ने अपनी 2014-15 की बजट स्पीच में कही थी। उन्होंने कहा कि फाइनेंशियल इंक्लूजन भारत की one of the important priorities में से एक है और इसीलिए उन्होंने इस बात पर स्ट्रेस दिया कि एक ऐसे स्ट्रक्चर की ज़रूरत है जो कि बैंकिंग को हिंदुस्तान के हर एक घर तक पहुंचाएगा और इस दिशा में पिछले कुछ समय से काम हो भी रहा था। इनफैक्ट 2013 में आरबीआई ने एक पेपर पब्लिश किया था जिसका नाम था issues and the concerns in the micro finance institution sector, यानी एमएफआई सेक्टर। इस पेपर में आरबीआई ने क्लियरली उन रीजंस को मेंशन किया था जिनकी वजह से भारत के ट्रेडिशनल बैंक्स एमएफआई सेक्टर्स में पेनिट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। पहला रीज़न है high operating cost and inadequate infrastructure. कहने का मतलब ये कि ट्रेडिशनल बैंक्स को रन करने के लिए ऑपरेटिंग कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा होती है और इसीलिए एक साथ बहुत सारी जगह पर नए बैंक्स नहीं खोले जा सकते। नेक्स्ट रीज़न आरबीआई ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि ट्रेडिशनल बैंक्स अपनी सर्विसेज के लिए काफ़ी हाई ट्रांजैक्शन कॉस्ट और फीस चार्ज करते हैं, जिसकी वजह से लो इनकम हाउसहोल्ड्स और स्मॉल बिजनेसेस ट्रेडिशनल बैंक्स से दूर ही रहना पसंद करते हैं। और तीसरा रीज़न है ट्रेडिशनल बैंक्स द्वारा दी जाने वाली सर्विसेज और प्रोडक्ट्स से रिलेटेड। आरबीआई का कहना है कि ट्रेडिशनल बैंक्स जिस तरह की प्रोडक्ट्स और सर्विसेज ऑफर करते हैं वो भारत की पॉपुलेशन के एक बड़े हिस्से के लिए सूटेबल ही नहीं है। इन्हीं कुछ कारणों की वजह से ट्रेडिशनल बैंक्स रिमोट एरियाज तक नहीं पहुंच पा रहे हैं और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आरबीआई ने Differentiated Banks बनाने का प्रपोजल दिया। Differentiated Banks का बिजनेस मॉडल और लाइसेंस स्ट्रक्चर ट्रेडिशनल बैंक्स से बिल्कुल अलग रखने की बात की गई। कहा गया कि इन्हें इस तरह से स्ट्रक्चर किया जाएगा कि ये खास तौर पर unbanked and underserved segment of population तक अपनी बैंकिंग सर्विस प्रोवाइड करा पाएँ। और इसी के चलते हमारे देश में दो तरह के Differentiated Banks बनने शुरू हुए, Small Banks और Payments Banks. सबसे पहले बात करते हैं Small Banks की। Small Banks के बारे में तीन बातें कही गई। इन बैंक्स की एक टारगेटेड अप्रोच होगी, ये टेक्नोलॉजी ड्रिवन होंगे और ये अपने ऑपरेशंस में काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल होंगे। चलिए इन तीनों अप्रोचेस को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टारगेटेड अप्रोच की। टारगेटेड अप्रोच का मतलब ये है कि इन बैंक्स को खासकर मार्जिनलाइज सेक्शन ऑफ सोसाइटीज़ के लिए बनाया जाएगा और इनका जो एरिया ऑफ ऑपरेशन होगा वो भी काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड होगा। तो जब हम लोग बात करते हैं मार्जिनलाइज सेक्शन ऑफ सोसाइटी की, तो इसमें इंक्लूडेड है small farmers, micro and small enterprises और लो इनकम हाउस होल्ड्स। ये वो सेक्शन ऑफ सोसाइटी है जो कि ट्रेडिशनल बैंक्स के दायरे में नहीं आता। तो Small Banks के थ्रू कोशिश की जा रही है कि इन्हें भी बैंकिंग सेक्टर से जोड़ा जा सके, बट ये काम एक फोकस अप्रोच के साथ ही हो सकता है। इसीलिए Small Banks के एरिया ऑफ ऑपरेशन को काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड रखा गया। कहा गया कि जब भी आरबीआई किसी स्मॉल बैंक को लाइसेंस ग्रांट करेगी तो साथ ही साथ उसके एरिया ऑफ ऑपरेशन को भी डिफाइन कर देगी। उस स्मॉल बैंक को उस एरिया के अंदर रहकर ही ऑपरेट करना होगा। और Small Banks के केस में ये area of operation generally rural और रिमोट एरियाज़ के डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं। हालांकि कुछ Small Banks को इस तरह के एक से ज़्यादा आसपास के डिस्ट्रिक्ट्स में ऑपरेट करने के लिए भी अलाउ किया गया है। बट ये बात ध्यान देने वाली है कि इवन दो ये बैंक्स स्मॉल इन साइज़ हैं और सिर्फ एक लिमिटेड एरिया में ही ऑपरेट करते हैं, बट उसके बावजूद ये टेक्नोलॉजी ड्रिवन है। ये अपने कस्टमर्स को कॉस्ट इफेक्टिव और एफिशिएंट सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। इसी के साथ साथ इन बैंक्स की ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने के लिए ये भी तय किया गया कि इन Small Banks को ना सिर्फ रूरल और रिमोट एरियाज़ बल्कि अर्बन एरियाज़ में भी बनाया जाएगा, क्योंकि unbanked and underserved segment of population सिर्फ रिमोट एरियाज़ में ही नहीं बल्कि अर्बन एरियाज़ में भी है। फॉर एग्जांपल, अगर हम लोग मुंबई जैसे बड़े शहर की बात करें तो हम देखेंगे कि मुंबई के अंदर भी कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जैसे कि धारावी, कुर्ला एट्सेट्रा, जहाँ पर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास अभी भी बैंकिंग फैसिलिटी नहीं पहुँच पाई है। Small Banks यहाँ पर कारगर साबित हो सकते हैं। तो ये तो बात हुई Small Banks की। चलिए अब समझते हैं Payments Banks को, जो कि इंडियन इनोवेशन है और इस कंसेप्ट को विश्व में सबसे पहली बार आरबीआई ने इंट्रोड्यूस किया था। तो चलिए जानते हैं कि इसके पीछे की स्टोरी क्या है। एक्चुअली 2006 से ही इंडिया में डिजिटल वॉलेट्स की शुरुआत हो गई थी। इन डिजिटल वॉलेट्स की शुरुआत पेमेंट्स ऐप के रूप में हुई। इन ऐप के थ्रू आप अपने बिल्स जैसे कि mobile bills, electricity bills etcetera को पे कर सकते थे। कई सारी फिनटेक कंपनीज ने इस तरह के डिजिटल वॉलेट्स लॉन्च कर दिए थे और लोगों ने भी इन ऐप्स को काफ़ी पसंद किया था। और देखते ही देखते डिजिटल वॉलेट्स हमारे देश के लोगों में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होते चले गए। बट ख़ास बात यह है कि इन ऐप्स को वो लोग भी यूज़ कर रहे थे जो कि अब तक बैंक्स के दायरे में नहीं आते थे। यानी ये ऐप्स उन एरियाज़ तक भी पहुंच गई थी जहां तक बैंक्स नहीं पहुंच पाए थे। ऐसे में आरबीआई ने 2014 में Payments Banks को लॉन्च किया। कंसेप्ट ये था कि इस तरह की टेक्नोलॉजी कंपनीज आरबीआई से लाइसेंस लेकर Payments Banks की तरह ऑपरेट कर सकती हैं और अपने कस्टमर्स को कुछ स्पेसिफिक बैंकिंग फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करा सकती हैं, जैसे कि demand deposits, payment services, remittance services, internet banking services etcetera.
क्योंकि बीइंग अ डिजिटल वॉलेट्स ये ऐप्स अभी तक अपने कस्टमर्स को सिर्फ पेमेंट सर्विसेज ही प्रोवाइड करा रही थी, जिसके थ्रू ये कस्टमर्स अपने mobile bills, electricity bills etcetera को ही पे कर पा रहे थे। आरबीआई चाहती थी कि इन फिनटेक कंपनीज की रीच को लेवरेज करते हुए वो भारत में फाइनेंशियल इंक्लूजन के मिशन को पूरा करे और अनबैंक्ड पॉपुलेशन तक भी बेसिक बैंकिंग सर्विसेज पहुंचाए। बट आरबीआई ने इन Payments Banks को क्रेडिट लेंडिंग की फैसिलिटी अलाउ नहीं की थी। इसका मतलब ये हुआ कि Payments Banks अपने कस्टमर्स को लोन नहीं दे सकते थे और आरबीआई ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि क्रेडिट लेंडिंग एक रिस्की बिजनेस है और क्योंकि ये पेमेंट बैंक्स इस बैंकिंग बिजनेस में नए हैं और ऐसे लोगों के साथ डील कर रहे हैं जिनकी पहले से कोई क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है, तो ऐसे में डिफ़ॉल्ट रेट काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। इसीलिए आरबीआई ने कहा कि पहले तुम बेसिक बैंकिंग फीचर्स के साथ लोगों को जोड़ो, क्रेडिट लेंडिंग के चक्कर में मत पड़ो। बट क्रेडिट लेंडिंग अपने आप में एक बड़ा बिजनेस है और आरबीआई को ज़रूर इस बात का शक रहा होगा कि Payments Banks बना लेने के बाद कुछ Payments Banks कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाएंगे और हो सकता है कि खुद क्रेडिट लेंडिंग ना करें, लेकिन एनबीएफसी को सेटअप करेंगे एज सब्सिडरी और एनबीएफसी के थ्रू क्रेडिट लेंडिंग का काम शुरू कर देंगे। ऐसा कुछ ना हो, इसीलिए आरबीआई ने Payments Banks के ऊपर एनबीएफसी सेटअप करने पर एक रोक लगा दी, क्योंकि अल्टीमेटली आइडिया यही था कि इन Payments Banks को इस क्रेडिट लेंडिंग के रिस्की बिजनेस से दूर रखा जाए। अच्छा, एक बात और, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर आप पेमेंट बैंक्स बनाना चाहते हैं तो आपको पहले डिजिटल वॉलेट की तरह ऑपरेट करना होगा, ऐसा बिल्कुल नेसेसरी नहीं है। बेसिकली आरबीआई ने कुछ गाइडलाइंस तय की हुई हैं जिन्हें अगर आप फुलफिल करते हैं तो आप आरबीआई से लाइसेंस लेकर पेमेंट्स बैंक इस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो इसी के साथ साथ हम लोगों ने Payments Banks और Small Banks को दोनों को कवर कर लिया है। चलिए अब इनके एग्जाम्पल्स देखते हैं। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि आज की डेट में हमारे देश में टोटल टेन Small Banks अवेलेबल हैं। इन्हें small finance banks भी कहा जाता है और दूसरी तरफ है Payments बैंक, जिनकी टोटल संख्या है आज की डेट में छः। अगर आप इनके नाम को गौर से देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि इनके नाम में Payments Banks को स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये एक मैंडेटरी कंडीशन है कि इनके नाम में Payments Banks होना ज़रूरी है। ऐसा इसलिए ताकि कस्टमर्स आसानी से समझ पाएँ कि ये बैंक्स ट्रेडिशनल बैंक्स से अलग हैं और ये आपको वो wide range of financial services और प्रोडक्ट्स प्रोवाइड नहीं कर सकते जो कि बैंक्स प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये थी डिटेल्स Small Banks और Payments Banks की। इंडिया की हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी और Indian Economy को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.